हेलो स्टूडेंट आप सभी का स्वागत है अपने यूटूब चैनल फ्री स्टडी में तो आज की जो वीडियो उने वाली है यह क्लास 6 के पहले चप्टर की सेकंड पार्ट है जो हमने पहले पढ़ा था पहला पार्ट उसका इस सेकंड पार्ट है थोड़ा सा पोशिशन रह गया था वो आज हम कवर करने वाले हैं तो जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्स सिस्टर M envo गै गयनी भीड है ऑशाल बीड है मायेард है इंसी स्ट्राइड उस्टेर मून में लिखा है हैं हमारा मो ने फ्रिफ्ट मून है सोलर सिस्टेम में ने ओकैर यह अर्थ का एक natural satellite है तो distance of moon from earth जो distance है moon का earth तक लेके यह है 384,400 km जो diameter है its diameter is only one quarter that of earth यानि कि one fourth है इसका diameter हमारे earth का ओके earth का जो one fourth हिस्टा है उसका diameter है यह समझ दीजिए ऐसे ठीक है moves around the earth in about 27 days ओके यह एक चक्कर लगाता हमारे earth का 27 days में ओके यह नाइदर water नौर air ओके ना इस पे water है नहीं air है जो अभी हमारे mission हुए है moon पे वह एक तो चंद्रियान 1 चंद्रियान 2 एंड team इंदस करके यह हुआ unmanned spacecraft to moon यह संद्रियार 18 में हुआ है ओके तो आगे हम देखते हैं constellation तो constellation क्या होते हैं different group of stars called constellation ओके जो हमारी international astronomical union है उसने 88 official constellation declare करें ओके जिसके आपके थोड़े बहुत जिसमें हम आज पढ़ने वाले उर्सा मेजर एंड उर्सा माइनर तो जो उर्सा मेजर हैं उर्सा मेजर को हम big bear भी कहते हैं एंड जो उर्सा मेजर की टेल होती है उस पे जो star होता है यह सबसे brightest star माना जाता है और सब्तरशी मंडल क्या होता यह भी हम देखते हैं मैं आपको बताता हूँ यह आपको जो portion दिख रहा है यह वाला यह वाला जो portion है इसे कहते हैं सब्से ब्राइटर स्टार होता है उर्सा मेजर का तो अब हमाते हैं उर्सा माइनर पे टेल पे जो star होता है इसे हम कहते हैं Polaris यह सबसे brighter star होता है ओकें किहाँ Polaris is the brightest star in Ursa minor North star जो होता है वो indicate करता है North direction पहले time में जो था कमब्र वगरा नहीं था तो उससे आम इंद डाइक्शन का exam नहीं पता लग पाता था लेकिन जो star से लोग पता कर लेते थे ठीक है और इन्हें हम Pol start भी कहते हैं ओके पार्ट में पड़ा था मार्स और जुपिटर के बीच में एक एस्टरोइट बेल्ट है मेंज के टाइनी रॉक्स हैं टाइनी बॉडीज हैं उनकी एक चेन हैं तो उन्हें हम क्या करते हैं अब मीट्रॉइट्स क्या होते हैं मीट्रॉइट्स होते होते ही स्मॉल पीस ऑफ रॉक्स होते हैं जो हमारे सन के कर रखाती है ठीक है कभी कभी क्या होता है हमारी अशाली ऑजाते है अंदर और वह जमीन पर गिरते हैं तो एक फ Giroud ठीक है अब हम देख लेते हैं light year क्या होता है light year distance travel by light in one year is called a light year जो light के द्वारा एक साल में distance cover करा जाता है उसे light year कहते है speed of light कितनी है हमारी 30000 km per second ठीक है अब यह थोड़ा सा important factor जो मैंने डाल दिया थोड़ा सा इसे भी देख लेते है geologic का मतलब होता है study of earth okay geometrics है math पढ़ते हैं तो उसमे measurement of earth joyde, joyde का मतलब जसे हमने पहले part में पढ़ाता है कि joyde जो हमारी earth है वो joyde shape की है तो इसमें एक form of the earth बताता है किस तरह की shape है ठीक है तो यह chapter जो है हमारा ख़तम हो गया अब next video हम chapter 2 cover करेंगे जोग्राफिक का तो अगर जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और खुद भी सीखें और उनको भी सीखें जोग्राइब करेंगे